नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel kheti with Maniram पर स्वागत है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्यों किसान है वो ऑर्गेनिक खेती नहीं कर पा रहा है। दोस्तों, ऑर्गेनिक खेती पर्यावरण, किसान व अन्य लोगों के लिए लाभदायक है, ये बात तो सभी लोग जानते हैं, परंतु ऑर्गेनिक खेती से रासायनिक खेती की तुलना में कितनी आय किसान को प्राप्त होती है ये बहुत कम लोग जानते हैं। तो दोस्तों, यही बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि किसान आखिरकार क्यों ऑर्गेनिक खेती नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, इसलिए वीडियो के अंत तक आप हमारे साथ बने रहिए। यदि दोस्तों कोई किसान किसी खेत पर कुछ वर्ष पहले से बहुत ही कम रसायनों का प्रयोग करते हुए रासायनिक खेती कर रहा है, यदि उसी खेत पर वह ऑर्गेनिक फार्मिंग स्टार्ट करता है तो किसी फसल का उत्पादन यदि रासायनिक खेती से दस क्विंटल हो रहा था उस खेत पर, तो वहीं ऑर्गेनिक फार्मिंग से उस खेत पर जो उत्पादन है वह सात क्विंटल ही रह जाएगा। यदि कोई किसान किसी खेत पर अत्यधिक रसायनों का प्रयोग करते हुए काफ़ी लंबे समय से रासायनिक खेती कर रहा है और वहाँ पर यदि वह ऑर्गेनिक खेती करता है तो उत्पादन दस क्विंटल से घटकर पाँच क्विंटल प्रति हेक्टेयर ही रह जाएगा। और दोस्तों, काफ़ी लोग कहते हैं कि ऑर्गेनिक खेती के अंदर लागत है और रासायनिक खेती की तुलना में आधी आती है। दोस्तों, ऐसा नहीं है। फर्क बस इतना है कि रासायनिक खेती में हमें बहुत सारे उत्पाद है वो बाज़ार से खरीदने पड़ते हैं, परंतु ऑर्गेनिक खेती के अंदर बहुत सारे उत्पाद है वो हम घर पर ही तैयार कर लेते हैं, परंतु वो उत्पाद घर पर तैयार करने में भी लागत आती है। तो दोस्तों, जब लागत समान रहती है, उत्पादन कम हो जाता है और जो ऑर्गेनिक उत्पाद है उसकी जो कीमत है वो रासायनिक उत्पाद के समान मिलती है, तो किसान क्या कोई भी व्यक्ति अपने व्यवसाय को घाटे में रखकर नहीं चला सकता। जैसे यदि हम एक उदाहरण से समझें तो यदि किसी खेत पर गेहूं का उत्पादन है और रासायनिक खेती से दस क्विंटल प्रति बीघा होता है, तो उसी खेत पर ऑर्गेनिक खेती करने पर वह उत्पादन है वो सात क्विंटल प्रति बीघा ही रह जाएगा। तो प्रति बीघा तीन क्विंटल उत्पादन का है वो हमें लॉस होगा। और यदि हम दो हज़ार रुपये बाज़ार मूल्य से गेहूं बेचें तो हमें छः हज़ार रुपये प्रति बीघे का घाटा होगा। दोस्तों, इतना ही तो किसान के पास बचता है, बाकी तो सब लागत में चला जाता है। तो दोस्तों, अब बात आती है कि किसान ऑर्गेनिक खेती कब कर सकता है। तो दोस्तों, किसान ऑर्गेनिक खेती तब कर सकता है जब जो ऑर्गेनिक खेती से हानि हो रही है किसान को, वो ऑर्गेनिक खेती से जो उत्पादन प्राप्त हो रहा है उसके मूल्य में जुड़े। जैसे गेहूं की खेती से छः हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से जो घाटा हो रहा है वो गेहूं के उत्पादन सात क्विंटल प्रति बीघा में जुड़े। ये जुड़ने पर जो गेहूं का बाजार मूल्य है वो हो जाएगा तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। तो दोस्तों, किसान ऑर्गेनिक खेती तभी कर सकता है जब किसान को जो ऑर्गेनिक गेहूं है उसका बाजार मूल्य है वो तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल मिले। दोस्तों, अब बात आती है कि क्या ऑर्गेनिक खेती से किसी खेत का जो उत्पादन है वो लगातार बढ़ता ही जाता है। तो दोस्तों, ये बात कुछ हद तक सही है। जो ऑर्गेनिक खेती है उससे किसी खेत का जो उत्पादन है वो एक निश्चित स्तर तक बढ़ता है, उससे ऊपर उत्पादन तो प्रकृति के साथ खिलवाड़ करने पर ही जा सकता है, क्योंकि जो उत्पादन की है वो एक उच्चतम सीमा आ जाती है। जैसे जहाँ पर दस क्विंटल से घटकर जो उत्पादन ऑर्गेनिक खेती से पाँच क्विंटल हो रहा था, उस खेत के अंदर पाँच से छः साल लगातार पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक खेती करने पर वह उत्पादन पाँच से बढ़कर सात हो जाएगा और जिस खेत के अंदर सात क्विंटल पहले हो रहा था वहाँ पर कई वर्षों तक ऑर्गेनिक खेती करने पर वह उत्पादन है वो साढ़े सात से आठ क्विंटल प्रति बीघा तक हो जाएगा। दोस्तों, ऑर्गेनिक फार्मिंग में यह तो तय है कि जो उत्पादन है वो समय के साथ घटता नहीं है, परंतु वहीं पर हम देखें रासायनिक खेती में तो रासायनिक खेती से कुछ समय तक तो उत्पादन है वो समान बना रहता है, परंतु कुछ समय के बाद है जो उत्पादन है वो घटने लग जाता है, क्योंकि मृदा में जो लाभदायक जीवाणु है उनकी संख्या दिन प्रतिदिन घटने लग जाती है। तो दोस्तों, अब बात आती है कि हम ऐसा क्या करें कि उत्पादन है वो भी समय के साथ ना घटे, उत्पादन प्रति हेक्टेयर के हिसाब से अच्छा मिले, पर्यावरण को भी कम से कम नुकसान हो। तो दोस्तों, इसके लिए हमें अपनानी होगी समन्वित कृषि प्रणाली या फिर integrated farming system. तो दोस्तों, integrated farming system क्या होता है, इसे हम कैसे अपना सकते हैं, ये हम जानेंगे अगले वीडियो में। तो दोस्तों, वह वीडियो देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन या फिर ऊपर आई बटन में लिंक दी गई है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।